नमस्कार दोस्तों, Gurukul Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए रेलवे ntpc और group d exam के लिए प्रैक्टिस टेस्ट नंबर फाइव लेके आ गए हैं, जिसके अंदर आपको जीके के टॉप फोर्टी क्वेश्चंस मिलेंगे जो रेलवे ntpc 2016 में बार बार पूछे गए थे। अगर आप लोग अपने एग्जाम की तैयारी को सच्चे मन से और सीरियस होकर आगे बढ़ाना चाहते हैं तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है, प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जुड़े ताकि जो भी आपकी डाउट है साथ में ही क्लियर होते चले जाएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करें। और आप लोग याद रखना, एक क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको पाँच सेकेंड का वक्त मिलेगा, उसके बाद हम आपको आंसर बता देंगे। तो फ्रेंड्स चलिएगा क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, गुर्जर प्रतिहार वंश की स्थापना किसने की? बताएंगे जल्दी से आप लोग, पांच सेकंड का आपको वक्त मिल रहा है। गुर्जर प्रतिहार वंश की स्थापना किसने की थी? तो फ्रेंड्स ये की थी नागभट प्रथम ने। ए हो जाएगा राइट आंसर। अच्छे से आप लोग याद रखना, गुर्जर प्रतिहार वंश की स्थापना की थी नागभट प्रथम ने। ए रहेगा राइट आंसर। आगे चलेगा, किस तोमर शासक को दिल्ली शहर स्थापित करने का श्रेय जाता है? किस तोमर शासक को दिल्ली शहर स्थापित करने का श्रेय जाता है? ये जाता है अनंगपाल को। डी हो जाएगा राइट आंसर, अनंगपाल। नेक्स्ट देखिए, चोल राजाओं ने किस धर्म को संरक्षण प्रदान किया था? किस धर्म को प्रदान किया था बताएंगे जल्दी से। चोल राजाओं ने संरक्षण, तो ये किया था शैव धर्म को। बी रहेगा राइट आंसर, शैव धर्म। देखिए नेक्स्ट, सोमनाथ मंदिर किस राज्य में स्थित है? सोमनाथ मंदिर किस राज्य में स्थित बताएंगे जल्दी से। तो फ्रेंड्स आप लोग याद रखना, सोमनाथ मंदिर गुजरात में है। तो सी रहेगा राइट आंसर गुजरात। अच्छे से याद रखना आप लोग। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पृथ्वीराज चौहान के दरबारी कवि कौन थे बताएंगे। पृथ्वीराज चौहान के दरबारी कवि कौन थे? मोस्ट वीआई क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आता है। तो फ्रेंड्स पृथ्वीराज चौहान के दरबारी कवि थे चंद्रबरदाई। ये रहेगा राइट आंसर यहां पर चंद्रबरदाई। लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अमीर खुसरो किसके दरबारी कवि थे? अमीर खुसरो किसके दरबारी कवि थे? तो ये थे अलाउद्दीन खिलजी के। सी रहेगा राइट आंसर अलाउद्दीन खिलजी। अमीर खुसरो किसके दरबारी कवि थे? तो फ्रेंड्स ये थे अलाउद्दीन खिलजी के। सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, सिडबी का मुख्यालय कहाँ है? S I D B I, SIDBI बताएंगे, small industrial development bank of India का मुख्यालय का है। तो फ्रेंड्स ये लखनऊ में है। तो बी हो जाएगा राइट आंसर लखनऊ। देखिए नेक्स्ट, राइन नदी किस घाटी से बहती है? फ्रेंड्स ये सुपर स्पीड टेस्ट है, सुपर फास्ट टेस्ट है, कम टाइम ज्यादा क्वेश्चन। राइन नदी किस घाटी से बहती है? तो ये बहती है भ्रंश घाटी से। बी रहेगा बिल्कुल राइट आंसर, राइन नदी बहती है भ्रंश घाटी से।
अगला क्वेश्चन देखिए, ब्रुनेई किस महाद्वीप में स्थित है? ब्रुनेई किस महाद्वीप में स्थित है? तो ब्रुनेई है एशिया महाद्वीप में। किस महाद्वीप में है? एशिया महाद्वीप में। ए होगा राइट आंसर एशिया। देखिए नेक्स्ट, डियागो गार्सिया किस महासागर में स्थित है बताएंगे। डियागो गार्सिया किस महासागर में स्थित है? तो फ्रेंड्स आप लोग याद रखना डियागो गार्सिया हिंद महासागर में है। ये रहेगा राइट आंसर हिंद महासागर। देखिए नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश की सीमाएं कितने राज्यों से मिलती हैं? बताएंगे जल्दी से, उत्तर प्रदेश की सीमाएं कितने राज्यों से मिलती हैं? बिल्कुल फ्रेंड्स आठ राज्यों से मिलती हैं उत्तर प्रदेश की सीमाएं, तो सी रहेगा राइट आंसर आठ। नेक्स्ट, सामान्य ताप में किसी गैस के एक ग्राम अणु का आयतन कितना होता है? सामान्य ताप में किसी गैस के एक ग्राम अणु का आयतन कितना होता है? तो फ्रेंड्स कितना होता है? बाईस दशमलव चार लीटर होता है। कितना होता है? बाईस दशमलव चार लीटर होता है। तो सी होगा राइट आंसर पे twenty two point four litre. आगे चलेगा, देखिए फलों के रसों को सुरक्षित रखने के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है? फलों के रसों को सुरक्षित रखने के लिए उसमें क्या मिलाते हैं? तो फ्रेंड्स फार्मिक अम्ल मिलाते हैं। क्या? फार्मिक अम्ल। डी होगा राइट आंसर। लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रयोगशाला में यूरिया का निर्माण किसने किया? प्रयोगशाला में यूरिया का निर्माण किसने किया? वोल्हर ने किया था प्रयोगशाला में यूरिया का निर्माण। ए हो जाएगा राइट आंसर वोल्हर। किसने किया था? वोल्हर ने किया था प्रयोगशाला में यूरिया का निर्माण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृत्रिम सुगंधित पदार्थ बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? कृत्रिम सुगंधित पदार्थ बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स ये प्रयोग किया जाता है एथिल एसीटेट का। किसका किया जाता है? एथिल एसीटेट का प्रयोग किया जाता है कृत्रिम सुगंधित पदार्थ बनाने में। तो ए रहेगा राइट आंसर यहाँ पर एथिल एसीटेट। नेक्स्ट, कोयले की खान में, कोयले की खान से कौन सी गैस निकलती है? बताएंगे जल्दी से, कोयले की खान से कौन सी गैस निकलती है? बिल्कुल आप लोग याद रखना, कोयले की खान से निकलने वाली गैस कौन सी है? तो मीथेन है। बी रहेगा राइट आंसर, मीथेन निकलती है कोयले की खान से, तो बी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट देखिएगा, सबसे हल्की गैस कौन है? सबसे हल्की गैस कौन सी है? तो सबसे हल्की गैस हाइड्रोजन है, तो डी हो जाएगा राइट आंसर। सबसे हल्की गैस कौन सी? हाइड्रोजन। देखिए नेक्स्ट, सूर्य के ताप को किससे मापा जाता है? सूर्य के ताप को किससे मापा जाता है? बिल्कुल आप लोग याद रखना, सूर्य के ताप को मापा जाता है पायरोमीटर से। किससे मापा जाता है? सूर्य के ताप को मापा जाता है पायरोमीटर से। तो डी हो जाएगा राइट आंसर पायरोमीटर। देखिए नेक्स्ट, विद्युत चुंबक किससे बनाए जाते हैं? विद्युत चुंबक किससे बनाए जाते हैं? बिल्कुल फ्रेंड्स, विद्युत चुंबक बनाए जाते हैं नरम लोहे से। किससे? नरम लोहे से बनाए जाते हैं विद्युत चुंबक। सी होगा राइट आंसर नरम लोहा। नेक्स्ट है, सर्वाधिक क्रियाशील तत्व कौन सा है? सबसे क्रियाशील तत्व क्या है बताएंगे। सबसे क्रियाशील तत्व है फ्लोरीन। ए होगा राइट आंसर फ्लोरीन है सर्वाधिक क्रियाशील तत्व, ए हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। आगे चलेगा देखिए, किस उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में सर्वाधिक राज्य आते हैं? किस उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में सर्वाधिक राज्य आते हैं? तो ये आते गुवाहाटी उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में सर्वाधिक राज्य। डी हो जाएगा राइट आंसर गुवाहाटी। कितने राज्य आते हैं फ्रेंड्स, कितने राज्य आते हैं? ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, तो इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। नेक्स्ट देखिएगा, थर्ड आई शब्द का संबंध किससे है या थर्ड आई शब्द किससे जुड़ा हुआ है? किससे जुड़ा हुआ है? क्रिकेट से जुड़ा हुआ है थर्ड आई शब्द, तो बी रहेगा राइट आंसर क्रिकेट। नेक्स्ट देखिए चलेगा, कचारी जनजाति का संबंध किस राज्य से है? कचारी जनजाति का संबंध किस राज्य से है? तो फ्रेंड्स ये असम से है, याद रखना। कचारी जनजाति का संबंध किस राज्य से है? असम से। डी हो जाएगा राइट आंसर असम। लीजिए नेक्स्ट, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स 11 जुलाई को मनाते हैं विश्व जनसंख्या दिवस। कब मनाते हैं? 11 जुलाई को मनाया जाता है विश्व जनसंख्या दिवस। बी हो जाएगा राइट आंसर 11 जुलाई। आगे चलेगा देखिए, शब्द फ्यूहरर किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? शब्द फ्यूहरर किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे ताकि कुछ लोग और यहाँ आएँ और अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ा लें। तो क्वेश्चन देखिए, शब्द फ्यूहरर किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? तो ये प्रयुक्त हुआ है हिटलर के लिए। किसके लिए हुआ है? हिटलर के लिए हुआ है। ए हो जाएगा राइट आंसर हिटलर। देखिए नेक्स्ट, व्हाइट हाउस किस देश के राष्ट्रपति का कार्यालय है? व्हाइट हाउस किस देश के राष्ट्रपति का कार्यालय है? तो ये यूएसए के राष्ट्रपति का कार्यालय है व्हाइट हाउस। सी हो जाएगा राइट आंसर यूएसए। नेक्स्ट है, सार्क का पहला अध्यक्ष कौन था? सार्क का पहला अध्यक्ष कौन था? बिल्कुल आप लोग याद रखना, सार्क का पहला अध्यक्ष था एस एस इरशाद। कौन था फ्रेंड्स? एस एस इरशाद था सार्क का पहला अध्यक्ष। बी हो जाएगा राइट आंसर एस एस इरशाद।
नेक्स्ट है, नासिक किस नदी के तट पर स्थित है? नासिक किस नदी के तट पर स्थित है? तो फ्रेंड्स नासिक है गोदावरी के तट पर। ए हो जाएगा राइट आंसर गोदावरी। नासिक है गोदावरी के तट पर, ए हो जाएगा राइट आंसर गोदावरी। आगे आगे बढ़ेगा देखिए, संयुक्त राष्ट्र की नवीनतम सरकारी भाषा क्या है? संयुक्त राष्ट्र की नवीनतम सरकारी भाषा क्या है? तो ये स्पेनिश है, बी रहेगा राइट आंसर स्पेनिश। बिल्कुल आप लोग याद रखना, संयुक्त राष्ट्र की नवीनतम सरकारी भाषा क्या है? स्पेनिश है, तो बी रहेगा राइट आंसर। लीजिए नेक्स्ट, लक्षद्वीप की राजधानी कहाँ है? जल्दी से बताएंगे आप लोग। लक्षद्वीप की राजधानी कहाँ है? तो ये कावरती में है, डी हो जाएगा राइट आंसर कावरती। कहाँ है लक्षद्वीप की राजधानी? कहाँ है? कावरती में है, डी रहेगा राइट आंसर कावरती। आगे चलेगा देखिए, विश्व की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी कौन सी है? विश्व की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी कौन सी है? बिल्कुल आप लोग याद रखना, विश्व की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी माइक्रोसॉफ्ट है। कौन सी है? माइक्रोसॉफ्ट है, विश्व की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी। डी हो जाएगा राइट आंसर माइक्रोसॉफ्ट। आगे चलेगा देखिए, सबसे ज्यादा ऊर्जा उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? सबसे ज्यादा ऊर्जा उत्पादन करने वाला देश है अमेरिका। ए होगा राइट आंसर अमेरिका। सबसे ज्यादा ऊर्जा उत्पादन करने वाला देश अमेरिका है, ए हो जाएगा राइट आंसर अमेरिका। आगे देखिए चलेगा, बीजिंग का पुराना नाम क्या है? बीजिंग का पुराना नाम क्या है? तो आप लोग याद रखना, बीजिंग का पुराना नाम पेकिंग है। क्या है? बीजिंग का पुराना नाम क्या है? पेकिंग। बी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट, पवन चक्कियों की भूमि किसे कहा जाता है? पवन चक्कियों की भूमि किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स नीदरलैंड को कहा जाता है पवन चक्कियों की भूमि। सी होगा राइट आंसर, नीदरलैंड को कहा जाता है। आप लोग याद रखना, पवन चक्कियों की भूमि, सी हो जाएगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट है, तास किस देश की न्यूज एजेंसी है? तास किस देश की न्यूज एजेंसी है? तो ये रूस की न्यूज एजेंसी है तास। किसकी? रूस की। ए हो जाएगा राइट आंसर। देखिएगा फटाफट अगला क्वेश्चन, बैंकॉक किस नदी के किनारे बसा है? बैंकॉक किस नदी के किनारे बसा है? याद रखना बैंकॉक बसा हुआ है मेनाम नदी के किनारे पर, तो डी रहेगा राइट आंसर मेनाम नदी। नेक्स्ट, अल मुखबरात किस देश की गुप्तचर संस्था है? अल मुखबरात किस देश की गुप्तचर संस्था है? तो फ्रेंड्स इराक की है। कहाँ की? इराक की गुप्तचर संस्था है अल मुखबरात। सी होगा राइट आंसर इराक।
आगे चलेगा, देखिए मिस्र की संसद का नाम क्या है? मिस्र की संसद का नाम क्या है? तो फ्रेंड्स ये पीपुल्स असेंबली है। क्या है? पीपुल्स असेंबली है। मिस्र के संसद का नाम डी हो जाएगा राइट आंसर, पीपुल्स असेंबली। देखिए नेक्स्ट, भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी सीमा रेखा है? भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी सीमा रेखा है? तो ये है रेड क्लिफ रेखा। भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी रेखा है? रेड क्लिफ रेखा है। बी होगा राइट आंसर, रेड क्लिफ रेखा। देखिए next, F A O food and agriculture organisation की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो फ्रेंड्स ये हुई थी 1945 में, 1945 में हुई थी फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना। तो बी हो जाएगा राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे क्वेश्चंस जो अभी कंप्लीट हो गए हैं। अगर कोई डाउट है शेयर कीजिएगा, सभी के डाउट्स को अगली क्लास में क्लियर किया जाएगा। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे। जो लोग पहली बार यहाँ आए हैं जल्दी से आप लोग फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेंगे। तो फ्रेंड्स चलेगा, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।